नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है star misku news में। दोस्तों, बात करने वाला हूं उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की पेट परीक्षा की तारीख के संबंध में और यूपी upsssc के जितने भी परिणाम अटके हुए हैं बहुत लंबे समय से, उनके बारे में बात करूंगा और इन दोनों खबरों के बारे में पूरा विश्लेषण करने वाला हूं बिल्कुल प्रूफ के साथ। ठीक है दोस्तों, वीडियो पूरा देखें, स्किप ना करें। ये वीडियो बहुत काम का होने वाला है आप सभी के लिए, जो भी छात्र अपने अपने परिणामों का इंतजार कर रहे हैं उनके लिए, और पेट का एग्जाम देने वाले सभी छात्रों के लिए। ठीक है, वीडियो शुरू करने से पहले जो मेरे चैनल पर नए व्यूअर्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको किसी भी भर्ती के संबंध में या परिणाम के संबंध में कोई भी न्यूज़ सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। दोस्तों, सबसे पहले बात करता हूं पेट परीक्षा कब होगी, इसकी जो डेट है इसके संबंध में। दोस्तों, ये है अधीनस्थ पीईटी की लिखित परीक्षा अगस्त में संभव। आपको मैंने तीन चार दिन पहले एक वीडियो में बताया था कि जो पेट की परीक्षा होगी या तो अगस्त के लास्ट में या सितंबर की शुरुआत में हो जाएगी। और दोस्तों, बिल्कुल वही न्यूज़ ये न्यूज़पेपर के माध्यम से आपको दिखा रहा हूं मैं, अगस्त में ये परीक्षा बिल्कुल संभावित है। ठीक है, और मैंने आपको बताया था यूपी upsssc के जो कर्मचारी हैं उनके द्वारा मुझको जानकारी मिली है कि ये जो पेट परीक्षा या तो अगस्त के लास्ट में होगी या सितंबर की शुरुआत में होगी। दोस्तों, बिल्कुल वही न्यूज़ है, अगस्त में परीक्षा संभव। पढ़ लेते हैं पूरी खबर इसमें क्या है। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग अगस्त में प्रारंभिक अर्हता परीक्षा पीईटी करा सकती है। सोमवार को पीईटी के लिए रजिस्ट्रेशन की कार्यवाही पूरी हो गई। 28 लाख से अधिक युवाओं ने रजिस्ट्रेशन कराया। परीक्षा के लिए इस माह के अंत तक एजेंसी का चयन होने की उम्मीद है। एजेंसी का चयन हो गया तो दो माह के भीतर परीक्षा कराई जा सकती है। हालांकि लिखित परीक्षा कोरोना की संभावित तीसरी लहर पर निर्भर करेगी। ठीक है, ये बात आपको बताना चाहता हूं भैया, जो भी छात्र पेट परीक्षा देने वाले हैं वो ये मानकर चलें कि अगस्त के लास्ट में आपका पीईटी एग्जाम है और यही मानकर आप चलें। और अगर मैं आपको डेट बताऊं एक, तो 25 अगस्त के आसपास, ठीक है, 25 अगस्त के आसपास ये डेट है और इस डेट को आप बिल्कुल 99% कंफर्म मानिए कि इस डेट के आसपास आपकी परीक्षा बिल्कुल करा ली जाएगी। और आपको बताना चाहता हूं, पेट परीक्षा आयोजित करवाना यूपी upsssc की पहली प्राथमिकता में है।
ठीक है, क्योंकि इनको जल्द से जल्द पेट कराना है और कम से कम पचास हजार भर्तियों का विज्ञापन चुनाव से पहले जारी करना है। इसलिए पेट परीक्षा कराना इनकी पहली प्राथमिकता में है। और अगस्त के लास्ट में आप मानकर चलिए 25 अगस्त आपकी डेट है, बिल्कुल तैयारी में लग जाइए। केवल आपके पास दो महीने का, मात्र दो महीने का समय बचा है, ज़्यादा समय आपके पास नहीं बचा है। बिल्कुल जी जान से लग जाइए, क्योंकि जब तक आप पेट परीक्षा पास नहीं करेंगे तब तक आप लेखपाल की भर्ती का, लोअर पीसीएस की भर्ती का, वीडियो की भर्ती का, किसी का भी फॉर्म नहीं भर पाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो ये तो खबर हो गई upsssc की पेट परीक्षा की डेट के संबंध में। दोस्तों अब बात कर लेता हूं upsssc के जितने भी परिणाम पेंडिंग हैं, कम से कम 8 से 10 परिणाम ऐसे हैं जो पेंडिंग हैं, उनके संबंध में बात करना चाहता हूं। दोस्तों 10 से 15 दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था और उस वीडियो में आप सभी को मैंने ये बताया था, जितने भी छात्र अपने अपने परिणामों का इंतजार कर रहे हैं वो ध्यान से सुन लें। उनके लिए मैंने ये बताया था कि भैया अक्टूबर तक कम से कम 10 से 12 भर्तियों का अंतिम परिणाम जारी कर दिया जाएगा। ठीक है, कम से कम 10-12 परिणाम को अक्टूबर तक जारी कर दिया जाएगा, बिल्कुल कंफर्म। और उस बात का ये प्रमाण आपको दिखा रहा हूं मैं अब, ठीक है, क्योंकि बिना प्रमाण के आप मानते नहीं हैं। जो मैंने आपको 15-20 दिन पहले जानकारी दी थी उसी का एकदम प्रूफ आपके सामने दिखाना चाहता हूं। ठीक है दोस्तों, ये है प्रूफ। भर्ती आयोगों व बोर्ड अध्यक्षों की क्लास लेंगे मुख्यमंत्री। आपको बताना चाहता हूं भैया, 2022 में चुनाव का माहौल है और चुनाव के माहौल को देखते हुए upsssc हो, चाहे यूपीपीएससी हो, चाहे पुलिस भर्ती बोर्ड हो, जितने भी उत्तर प्रदेश के भर्ती बोर्ड हैं उन सब के साथ योगी जी एक महत्वपूर्ण मीटिंग करने वाले हैं। और उस मीटिंग का जो उद्देश्य होगा वो केवल उद्देश्य यही होगा कि जितने भी परिणाम पेंडिंग हैं उन सभी परिणामों को जारी करना और इन छात्रों को नियुक्ति देना। ठीक है, तो इसमें क्या है, देखिए जो मुख्य बात है वो कर लेते हैं। इसके लिए मुख्यमंत्री योगी ने आदित्यनाथ सभी भर्ती आयोगों व बोर्ड अध्यक्षों की क्लास लेंगे। यह बैठक जल्द बुलाने के निर्देश दिए गए हैं। बैठक के इसी महीने होने की उम्मीद है, बिल्कुल इसी महीने जून में। इसमें बोर्ड अध्यक्षों से यह भी पूछा जाएगा कि अब तक कितनी भर्तियां पूरी की हैं आपने और अभी कितनी लंबित हैं। ठीक है, उन्हें यह भी बताना होगा कि लंबित भर्तियों को पूरा करने का रोड मैप क्या है। फिलहाल सरकार की तैयारी है कि सभी विभागों में रिक्त पदों को युद्ध स्तर पर भर दिया जाए। ठीक है, अच्छा, प्रदेश सरकार जो है रोजगार के मुद्दे पर बेहद बेहद गंभीर है। हालांकि अब तक तो सरकार गंभीर नहीं थी, लेकिन चुनावों को देखते हुए हो सकता है अब सरकार गंभीर हो जाए। ठीक है, और इसमें एक बात और है, साक्षात्कार जिसमें आयोगों व बोर्ड को अपनी परीक्षाएं टालनी पड़ी और साक्षात्कार तक नहीं हो सका कोरोना की वजह से। यह भी सही है कि आयोग व बोर्ड सरकार की मंशा पर खरे नहीं उतर सके। केवल इन आयोगों में यूपी ट्रिपल एस सी एक ऐसा आयोग था जो किसी की भी उम्मीदों पर खरा नहीं उतरा। बाकी लोक सेवा आयोग हो चाहे कोई भी भर्ती बोर्ड हो, वो अपना काम ठीक से कर रहा है। ठीक है, तो हो सकता है यूपी ट्रिपल एस सी के जो चेयरमैन है प्रवीण कुमार जी, उनको जवाब देना भारी पड़ जाए योगी आदित्यनाथ जी को कि भैया आपने कितनी भर्तियां पूरी की हैं और सबसे जो गंदा हाल है केवल आपके आयोग का बन चुका है, यूपी ट्रिपल एस सी का सबसे गंदा हाल बन चुका है। दोस्तों ये एक बिंदु है इसमें, अगले छः माह में तेज करके, मतलब जो भर्तियों की जो तैयारी है वो तेज करके पाँच साल में पाँच लाख करने की तैयारी है। देखिए ये चार लाख की बात है, इसका तो मेरे पास प्रमाण नहीं है, लेकिन इस बात का मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि यूपी ट्रिपल एस सी के चेयरमैन प्रवीण कुमार जी को इस बात का जवाब योगी जी को देना पड़ेगा कि भैया आपका आयोग का जो हाल है इतना गंदा कैसे हो गया, आपने पाँच पाँच साल पुरानी भर्तियों को लटका के रखा क्यों, इसका जवाब दीजिए और प्रवीण कुमार जी को जवाब देना भारी पड़ जाएगा। ठीक है, इसके लिए आयोग व बोर्ड अध्यक्षों को कठिन सवालों से दो चार होना पड़ सकता है, क्योंकि कई बोर्ड नई भर्तियों की जगह पुरानी भर्तियां ही पूरी नहीं कर सके हैं और इसमें सबसे पहला नाम यूपी ट्रिपल एस सी का आता है। ठीक है, इस महीने में 30 जून के पहले पहले यूपी ट्रिपल एस सी के चेयरमैन हो चाहे किसी भी भर्ती बोर्ड के चेयरमैन हो, योगी जी इनके साथ एक बैठक करने वाले हैं। और मैं ये बात पूरे दावे के साथ कह सकता हूं कि भैया यूपी ट्रिपल एस सी के चेयरमैन प्रवीण कुमार जी को जवाब देना भारी पड़ जाएगा कि आपने नई भर्तियां तो निकाली नहीं, नई भर्तियों का विज्ञापन जारी किया नहीं और आपकी पुरानी भर्तियां ही कम से कम 18 से 20 भर्तियां पुरानी ही अटकी हुई हैं। ये बात का जवाब प्रवीण कुमार जी को देना बहुत भारी पड़ेगा, इस बात को मैं दावे से कह सकता हूँ। ठीक है, और देखिए कम से कम 18 से 20 भर्तियां हैं यूपी ट्रिपल एस सी की जो अपने अलग-अलग चरणों में अटकी हुई हैं और प्रवीण कुमार जी को आए हुए कम से कम डेढ़ साल का समय हो चुका है। डेढ़ साल में इन्होंने क्या किया, कुछ नहीं किया। ठीक है, तो सबसे ज़्यादा जो गंदा हाल हो चुका है यूपी ट्रिपल एस सी का हो चुका है। हो सकता है योगी जी सबसे ज़्यादा क्लास यूपी ट्रिपल एस सी के चेयरमैन प्रवीण कुमार जी की लगा दें, क्योंकि 2016, 17, 18 लगातार 4 4 5 5 साल की 15 से 20 भर्तियां यूपी ट्रिपल एस सी में पेंडिंग है। नई भर्तियां निकालने की बात छोड़ो, पुरानी भर्तियां अब तक बुरी तरह से फंसी हुई हैं। ठीक है, तो जल्द ही ये बैठक आयोजित होगी और इस बैठक में आपको एक पॉजिटिव न्यूज़ मिले, मैं ऐसी उम्मीद करता हूं और आपके परिणाम जल्द जारी हों। हालांकि मैं ये बताना चाहता हूं, यूपी ट्रिपल एस सी के चेयरमैन हो चाहे भर्ती बोर्ड के चेयरमैन, किसी भी भर्ती बोर्ड के चेयरमैन हो, इन सभी चेयरमैन के साथ योगी जी ने पिछले छः महीने पहले भी एक ऐसी बैठक की थी, लेकिन इस बैठक का कोई भी परिणाम नहीं निकला।
ठीक है, लेकिन अब जो बैठक आयोजित होने वाली है, जो सीएम साहब बैठक करने वाले हैं, हो सकता है इस बैठक का एक पॉजिटिव परिणाम आपको देखने को मिले, क्योंकि भैया चुनाव बहुत नज़दीक हैं और चुनावों के लिए तो सरकार कुछ भी कर सकती है। अगर वो चाहे तो दो महीने में सारी बीस की बीस भर्तियों को पूरा कर सकती है, अगर वो चाहे तो। ठीक है, तो यूपी ट्रिपल एस सी के चेयरमैन प्रवीण कुमार जी भी बैठक में होंगे और देखने वाली बात होगी उनके पास क्या जवाब होगा कि भैया आपने बीस भर्तियों को किस तरह से फंसा के रखा है। चाहे वो लोअर टू की भर्ती हो, चाहे वो मंडी परिषद की भर्ती हो, चाहे वो आबकारी की भर्ती हो, चाहे वो जूनियर असिस्टेंट की भर्ती हो, चाहे वो होम्योपैथिक फार्मासिस्ट की भर्ती हो, वीडियो 2016 की वेटिंग लिस्ट हो, वीडियो 18 की वेटिंग लिस्ट हो, तो जेई 2016 की भर्ती हो, जेई 18 की भर्ती हो, तो अलग-अलग भर्तियां अपने अलग-अलग स्तर पर बुरी तरह से फंसी हुई हैं। ठीक है, तो देखने वाली बात यह होगी कि इस महीने में कब ये बैठक आयोजित होगी। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों ये खबर है यूपी ट्रिपल एस सी के परिणामों के संबंध में और उम्मीद करता हूं आपके परिणाम आपको बहुत जल्द देखने को मिलेंगे और आपका कई सालों का इंतजार जल्दी समाप्त होगा। और किसी भी भर्ती के परिणाम की जो भी न्यूज़ मुझे मिलेगी आज या कल में, तुरंत आपको मेरी वीडियो के माध्यम से दे दी जाएगी। ठीक है, हो सकता है आज शाम तक या कल तक एक परिणाम की न्यूज़ मैं आपको दे दूँ। ठीक है दोस्तों, यही न्यूज़ थी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर सकते हैं, अपने काम की ऐसी और वीडियोस पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को शेयर कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।